हालो दोस्तो स्वागत है आप लोगों को इस्टरीस लेवस में देखें दोस्तो आज मैं आप लोगों के लिए बाइलो जी 12 का कोश्चन लेकर आया हूं जो की परिच्छा में अक्सर पूछ ली जाती है तो देखें दोस्तों कोश्चन है प्लाज्मीड डियने एवं क्रोमोस साथ दोसेज सुमल डियने में अंतर हैं हम लोग इसको समझेवब प्लाजमीड डियने एक्स्त्रा नुकलील डियने जैसे इसमें इसाे एक्स्त्रा बनता है डिय। ठीक है दोस्तों और प्रोमोस व्मल है डियानिया है यह नुकली व्हां यह है और इस में एक ट्रोर्ध मेरा है ज्यादा एक्स्ट्रा उससाइं प्रमस समय यह नूक्नली judgment और दू नमबर में हो गया प्लाजमिड में यह प्राण विहीन जीन को एक कोशिका से दूसरी कोशिका में अस्थानांतरित कर सकता है यह क्या कर सकता है यह प्राणहीन जीन को प्रानहीन मतलब जो मिर्थ है जीन को एक कोशिका से दूसरी कोशिका में अस्थानांत्रिक कर सकता है कि मतलब एक कोशिका से दूसरा कोश्का में भेश सकता है और क्रोमोसोमल है इसके द्वारा जीवित जीन अस्थानांत्रिक होते हैं इसमें मिर्त जीन को अस्तनांत्रिक करते हैं किसमें तो प्लाजमिक दियने में और क्रोमसोल डियने में जीवित जीन को अस्तनांत्रिक करते हैं ठीक है जोस्तों उसके बाद देखिए तीन नंबर में है प्लाजमिक में कि एक जिवानु कोशी का एक से लेकर अनेक प्लाजमि डीने को ले जा सकता है ठीक है जोस्तों और देखिए क्रोमोसोमल में क्या कहता है कि एक जिवानु कोशी का द्वारा सिर्फ एक क्रोमोसोमल डीने को ले जा सकता है यह अनेक से लेकर अनेक है कौन प्लाजमिट है ठीक है लेकिन क्रोमोसोमल जो है एक जिवानु कोशी का डिकता है एक ही तो समझों है दोस्तों हो दोग इस STEP षब समिंगे देखिए दोस्तों प्लाज्मी डीने एक्स्त्रा न्यूक्लिटी डीने है एक्स्ट्रा मतलब जEसारा चाहरा तैसे ज़ाधा ठीकй तो HCBA कंप्लाज्मी डिने कि इसमें एक्स्ट्रा होता ठीक है उसके बाद आया प्रान बहीं जीन को एक कशका से दुसरे कशका में असनांदृत कर सकते हैं कौन कर सकती है यह यह की कुस्त तॉटर और यह जो मिर्थ करोमोसुमल हो जो मिर्थ जीव उन्येक ब्लाज्मिक ने को ले जा सकता है एक the दिवानु को इसका जो है एक से अनेक प्लाजमिक डिने को ले जा सकता है जब कि यह सिर्फ एक क्रोमोसुरल को ले जा सकता है डिने को ले सकता है ठीक है तो आप अगला कोस्टें पढ़ेंगे उम्मीद रहे कि आप लोग यह अच्छी तरह से समझ गया होंगे और याद भी ह हो गया होगा देखें दूस्तों एकसो निकली एज एब में अंतर बता है तो देकिए दोस्तों यह दो नंबर वजला में पुछ पूल सकता है तो यह को सियमा जाएगा और पांच नंबर में पूछेगा तो दोनों एक ही साफ रहेगा ठीक है तो इसको हम लोग याद कर ही कुरमोसомल DNA कैसे जिवान्यों को एक कुषका से दूसरे कर सकता है यह कितने को तो हम लोग मारेंगे एक क्रोमोसомल DNA को ले जा सकता है ठीक है इस परकार सो कोष्ट्यन आती है तो हम लोग देखेंगे सेकेंड कोष्ट्यन एक्सोल नुकलेज एबम एंडोनिकलेज में अंतर तो देखिए दोस्तो एक नंबर में है एक्सोनिकलेज एंजाइम बाहरी किनारे से डियने को अलग करता है एक्सोनिकलेज एंजाइम जो है बाहरी किनारे से डियने को अलग करता है बाहरी किनारे से ठीक है और एंडोनिकलेज एंजाइम एंड यह बाहरी किनारे के दिने को अलग करता है जबकि अंदर के दिने को काच देता है और यह अलग करता है अलग करता है अब दो नमर में देखेंगे अलग किये गया खंड समाने तो छोटे नुकलियोटाइड होते हैं मतलब छोटा नुकलियोटाइड होते हैं मतलब छोटा नुकलियोटाइड होता है और अंदर के दिने को काचता है तो क्या हो जाता है किया नुकलियोटाइड बार होते है और इसमें जब अलग करता है तो छोटा हो समाजना है कि यह अंतर छोटा है तो आसे यह को क।्शन याद हो जाती करेंगे इसमें क्या है जो नहीं करने है परियुक्त नहीं होते हैं आलक किये खान समानियता अनुवानसिक आवियांतरिकी में परियुक्त नहीं होते हैं मतलब तो होता होगा अंतर यहीं दूप से अलग किये ख़ण अनुवान्सी की अभ्यांत्री की में पर्युक्त होते हैं announcing एक बार और समझेंगे हम लोग एकसो न्यूगिएज एंजाइम बाहरी किनारे से डीने को अलग करता है थिर्स अलग कर देता है एकसा न्यूखलेज और यह जो है एंडो निकलीएज जो है अंदर के डाने को काट देता है तो यह जो है अलग कर दिया है में बगा दिया और यह जो है कटियर नूली जोहां कटियर दिया मतलब अलग कर दिया एंडा temps कट दिया है अब इसमें जो अलग किया वो सामयने सा छोते nose at2.3 होते हैं तिक है इसको जो अलग किया सो चोटा हो गया है और ईंडिन्य अलग किया है थांतरी की में प्रयूक्त नहीं होते हैं और अनुंतरी में प्रयूक्त होते हैं दोस्तों तो उस्टों आप लोगों को पुरा याद हो गया उगा और यह हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा देखिए दोस्तों अगर वीडियो अच्छा हो अच्छा लगा हो तो आपके आपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर लें और हां अगर आपने आपने चैनल से नहीं जूरे हैं तो आज ही जूर जाए क्योंकि बहुत ही तेजी झाल झाल